Hello everyone, कैसे हो आप सब। तो आज की रीडिंग में हम देखने वाले हैं क्या आपके पर्सन क्या सोच रहे हैं आज, ठीक है। तो आज की रीडिंग हमारी रहने वाली है यही, इसी टॉपिक पे हम करने वाले हैं कि आपके पर्सन आज क्या सोच रहे हैं, ठीक है। तो चलिए करते हैं रीडिंग को स्टार्ट। इसके साथ ही बता दूं कि जनरल रीडिंग है, ठीक, वैसे ही लेंगे आप सब। और जो भी मेरे साथ नए व्यूवर्स मेरे जुड़ रहे हैं, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। चैनल को सब्सक्राइब करेंगे, मैं आपके लिए प्रे करूंगी और मेरी ब्लेसिंग्स तो आपको मिलती ही हैं। और रोज़ रोज़ वीडियो देखा कीजिए, रेगुलर वीडियो देखा कीजिए, ताकि आपकी हीलिंग भी हो सके। आपको अपनी हीलिंग के लिए कहीं और जाने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। आप मेरी वीडियोस देखोगे, आपकी हीलिंग होती रहेगी, ठीक है, क्योंकि मैं यहाँ जो है ना, यहाँ पे बैठ के हीलिंग भी करती रहती हूँ, ठीक। तो आपको टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। स्पिरिचुअल कनेक्शन है, सो ईश्वर का साथ है। ईश्वर के साथ के साथ मैं आपका जो है आपकी एनर्जी को क्लीन करने की कोशिश करूंगी। जो आपके चक्रास हैं, है ना, आ, उनको हील करने के लिए कुछ कुछ कभी कभी टिप्स बता दूंगी, ठीक है। तो आ, आपको जो है ना मेरे साथ जुड़े रहना चाहिए, जहाँ तक कि मुझे लगता है, क्योंकि मुझसे जुड़ करके बहुत सारे लोगों को रिजल्ट मिला है और बहुत सारे लोग पॉजिटिव होते हैं, ठीक है। तो आपको मेरे से जुड़ना चाहिए। <laughs> तो यही कहूँगी कि चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए, वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए। चलिए करते हैं रीडिंग को स्टार्ट। और जिनको भी मुझसे पर्सनल रीडिंग लेनी है, दिए गए व्हाट्सअप नंबर पे कांटेक्ट कीजिए। और ब्रेसलेट के लिए भी यही सेम नंबर है। ब्रेसलेट की भी बुकिंग लगातार चल रही है। ये दोनों ब्रेसलेट, तीनों ब्रेसलेट अवेलेबल हैं, तीनों की बुकिंग लगातार चल रही है। तो आप लोग लेना चाहते हैं इस ब्रेसलेट का लाभ तो ज़रूर लीजिए। आपकी लव लाइफ के लिए है, आपके रिलेशनशिप के लिए है, आपका ये आपका करियर कर, सही करेगा, ठीक है। और ये जो है आपके मनी से रिलेटेड प्रॉब्लम को सॉल्व करेगा ये ब्रेसलेट, ठीक। तो ये तीनों ब्रेसलेट मैं दे रही हूँ। ये ब्रेसलेट अभी नहीं दे रही हूँ, हो सकता है कि आ जाए, ये टाइगर आई है तो हो सकता है कि आ जाए ये ब्रेसलेट, बट अभी कोई कंफर्म नहीं हुआ है, ठीक है। सो ये ब्रेसलेट जो है ना आपको मिल जाएंगे। चलिए करते हैं रीडिंग को स्टार्ट। आपको क्या करना है, अपने पर्सन को याद करना है। चलो याद कर लो। कैंडल को मैंने जला लिया है। कैंडल एकदम बहुत ही अच्छी इसकी लौ है। और चलिए करते हैं रीडिंग को स्टार्ट। फोकस करो आप अपने पर्सन के ऊपर, यूनिवर्स के ऊपर ध्यान लगाओ।
यहाँ दिख रहा है आपके पर्सन सोच रहे हैं आप दोनों के कनेक्शन के बारे में। आपसे एक मौका चाहते हैं ये पर्सन, ये चाहते हैं कि इन्होंने जो किया है इन्होंने जो किया है उसके लिए आप माफ़ी दे दो, क्योंकि ये सोच रहे हैं कि आप भी अपनी लाइफ में धीरे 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 करके आप अपनी लाइफ में आगे बढ़ने की कोशिश कर रहे हो, मूव ऑन होने की कोशिश कर रहे हो, ठीक। क्योंकि इस पर्सन ने आपको तकलीफ़ें जो दी हैं उसकी वजह से आप काफ़ी हर्ट हुए हो। कई बार तकलीफ़ें दे चुके हैं ये पर्सन, एक बार नहीं दिया है इस पर्सन ने आपको तकलीफ़, जिसकी वजह से जो है ना मुझे यहाँ एनर्जी नज़र आ रही है कि आपके पर्सन सोच रहे हैं कि कि शायद अब वो मुझे माफ़ नहीं करेगी या नहीं करेगा, मैं उस सिचुएशन में या फिर उस एनर्जी में फिर से, यानी कि उस रिलेशनशिप में मैं जाऊंगा तो फिर मेरी सिचुएशंस थोड़ी डिफ़िकल्ट हो जाएगी, ठीक। यहाँ ये दिखता है कि आपके जो पर्सन हैं बहुत ही आ, एक बहुत ही अग्रेसिव सा नेचर है इनका, और अपने गुस्से में आकर के इस पर्सन ने आपका दिल तोड़ा है। आपको बोल दिया है कि तुम्हार तुमसे मुझे कोई मतलब नहीं है, मुझे तुमसे कोई मतलब नहीं है, और अब तुम्हें भी मुझसे कोई मतलब नहीं रखना चाहिए। तुम तुम अपने काम में बिजी रहो, मैं अपने काम में, अपने अपने पे दोनों हम ध्यान देते हैं तो ज़्यादा बेहतर रहेगा, क्योंकि मैं तुम्हारे साथ कंटिन्यू नहीं कर सकता। हो सकता है कि आप गणपति बप्पा के जो है गणपति बप्पा को मानते होगे, जो लोग मतलब अपने अपने धर्म के अनुसार लेना, मैं तो हिंदू हूँ तो उसके अनुसार से मुझे नज़र आ रहा है, ठीक है। तो आ, मुझे यहाँ पे गणपति बप्पा की प्रतिमा बनते हुए नजर आ रही है, जैसे कि बप्पा के ऊपर बहुत भरोसा है, या तो आपको भरोसा है या फिर आपके पर्सन को भरोसा है, ठीक, क्योंकि एनर्जी वाइस वर्सा हो गई। यहाँ दिख रहा है कि आपके पर्सन जो है ना एक तरीके से सिमटने से लगे हैं, एक तरीके से। देखो ये पर्सन जो है ना बहुत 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 सोच करके, और ये पर्सन सिमट से रहे हैं, ये पर्सन अटैच हो रहे हैं आपके साथ। ये पर्सन का दिख रहा है जैसे कि ये पर्सन खुद को अलग करने की कोशिश कर चुके हैं, ये पर्सन खुद को जो है आपसे मूव ऑन करने की कोशिश कर चुके हैं, बट बट ये पर्सन नहीं कर पा रहे हैं। यहाँ पे दिख रहा है कि इन्होंने आपके साथ अच्छा व्यवहार नहीं किया है और इसकी वजह से ये पर्सन शर्मिंदा मुझे नज़र आ रहे हैं। ये पर्सन सोच रहे हैं कि अपनी शर्मिंदगी को, अपनी जो आ, मैंने उनके साथ किया है क्या मैं उनके लिए उसके लिए उनसे माफ़ी मांगूं या ना मांगूं, ठीक। क्योंकि ये पर्सन जो है ना काफ़ी ज़्यादा ये डीपली थिंकिंग करते हुए दिख रहे हैं कि मुझे मुझे चलना चाहिए, मुझे एक बार उससे बात करनी चाहिए, मुझे एक बार जो है ना उससे इस उससे कम से कम कहना चाहिए कि हाँ मेरी गलती थी और मुझे माफ़ कर दो और आगे से नहीं करूँगा, कम से कम एक बार कहना चाहिए। आपके पर्सन सोचते हुए नज़र आ रहे हैं। आपके पर्सन इगोइस्टिक बहुत हैं, ज़िद्दी बहुत हैं और लीडर हो सकते हैं या फिर एक बहुत ही अच्छे बिजनेसमैन हो सकते हैं या फिर किसी अच्छे जॉब में हो सकते हैं आपके पर्सन। तो इनकी एनर्जी दिख रही है कि हाँ ये पर्सन की जो है ना एकदम से जैसे कि ये अदर लोगों के साथ बिहेव करते हैं वही वही बिहेवियर जो है आपके साथ भी कर रहे हैं, ठीक है। मतलब क्या है कि एक स्पेशल पर्सन के लिए क्या बिहेवियर होना चाहिए, आ, हमारा बिहेवियर जो है ना चेंज होता है, लेकिन क्या है कि आपके पर्सन का भी कोई बिहेवियर चेंज नहीं है, सेम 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 है, ठीक। तो ये पर्सन यही सोच रहे हैं कि मुझे क्या करना चाहिए, मुझे क्या करने की ज़रूरत है, ठीक, ऐसी एनर्जी में मैं रह करके क्या करूं, ठीक ठीक। तो ये पर्सन जो है ना मुझे काफ़ी ज़्यादा अपने आप को सिमटते हुए, अपने आप को रोकते हुए से नज़र आ रहे हैं। यहाँ पे आप भी फील कर रहे हो कि आप भी फील करते हुए दिख रहे हो कि मुझे इसको चांस नहीं देना है, मुझे इसको नहीं रखना है अपनी लाइफ में। कहीं ना कहीं आप डिसाइड कर चुके हो, आपके मन में है, आपके दिल में है, क्योंकि आप जब भी याद करते हो, जब भी जब भी तो आपको कुछ ना कुछ एंजल्स नंबर ज़रूर दिखते हैं, आपको एंजल्स नंबर दिखते हैं या फिर कुछ चैनल होता है आपको मैसेजेस। तो आप लोग को तो कम चैनल मैसेज होते होंगे, लेकिन हमें बहुत ज़्यादा होती है। <laughs> तो यहाँ पे दिख रहा है जैसे कि आपके पर्सन जो है ना बहुत बहुत मैसेज का चैनल करते हैं, आपके पास पहुंचाने की कोशिश करते हैं, बट वो जो मैसेजेस होते हैं उनके, वो मैसेजेस कोई कोई आप तक पहुंच पाते हैं, हर मैसेज नहीं पहुंच पाता है, क्योंकि आप दोनों का, आपके पर्सन का हार्ट चक्रा ब्लॉक है और आपका क्राउन चक्रा ब्लॉक है, ठीक, जिसकी वजह से जो है ना प्रॉब्लम्स हो रही हैं, ठीक। और इसी की वजह से आप काफ़ी ज़्यादा सर्वाइव करते हुए नज़र आ रहे हो, काफ़ी ज़्यादा, ठीक है। और मुझे ऐसा दिखता है जैसे कि काफ़ी टाइम से जो है ना, काफ़ी टाइम से आप इस पर्सन को बर्दाश्त कर रहे हो, इस पर्सन की जो नादानियाँ हैं उसको बर्दाश्त कर रहे हो, लेकिन अब जो है ना बहुत हो चुका है, आप भी उब चुके हो इस पर्सन के बिहेवियर से, आप भी कहीं हद तक ये समझ चुके हो कि नहीं ये जो पर्सन है ये मेरे लायक है ही नहीं, ठीक। क्योंकि आप बार बार जब भी आप इनको मौका देते हो तब तब जो है ये पर्सन काफ़ी ज़्यादा इनकी सिचुएशन फंस जाती है। मतलब कि आपके साथ जो है ना ये पर्सन आते हैं तो धोखा दे करके चले जाते हैं। ये पर्सन सोचते हुए नजर आ रहे हैं कि अब मैं क्या करूं, कुछ डिसीजन तो लेना ही पड़ेगा, ऐसे बार बार मैं किसी को सता नहीं सकता, किसी को बता नहीं सकता ऐसे सिचुएशंस को, और ऐसी एनर्जी में बार बार रहना बड़ा मुश्किल होगा, ठीक है, बड़ा मुश्किल। तो यहाँ पे दिख रहा है कि आपके पर्सन जो है ना बड़ी मुश्किल में है और परेशानियां इनका पीछा नहीं छोड़ रही हैं, पीछा छोड़ने का नाम नहीं ले रही हैं, जिसकी वजह से, ठीक है, जिसकी वजह से मुझे यहाँ पे दिख रहा है कि ये पर्सन जो है ना एकदम से डीपली, है ना, डीपली एक एनर्जी में आ चुके हैं, जिससे कि नहीं ये पर्सन को जो है ना आ, आ, इस पर्सन को जो है एक ऐसा दिखता है जैसे कि आपके साथ फ्यूचर को लेकर के ये पर्सन कंफ्यूज मुझे नज़र आ रहे हैं। ये पर्सन इतना ज़्यादा कंफ्यूज है कि इतना ज़्यादा कंफ्यूजन में है कि ये पर्सन को बिल्कुल भी कोई आइडिया नहीं मिल पा रहा है, ठीक है। और मुझे यहाँ पे बहुत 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 ही ज़्यादा एक जैसे कि इनसिक्योर वाला फीलिंग मुझे नज़र आ रहा है इस पर्सन का। अभी जो है ये पर्सन इनसिक्योर फील करते हुए दिख रहे हैं और इनसिक्योरिटी इतनी ज़्यादा हो चुकी है इस पर्सन की कि ये पर्सन को बिल्कुल भी बिल्कुल भी कुछ कुछ आइडिया नहीं लग रहा है कि अब मैं इस रिलेशनशिप को कैसे सही करूं, ठीक। क्योंकि कभी इस पर्सन के माइंड में आ रहा है कि मुझे इस रिलेशनशिप पे वर्क करना चाहिए, मुझे इस रिलेशनशिप में बोलना चाहिए, मुझे रहना चाहिए, मुझे करना चाहिए, सारी चीज़ें धीरे धीरे करके सारी चीज़ें सही हो जाएंगी। लेकिन फिर फिर ये पर्सन सोच रहे हैं कि नहीं, मुझे जो है ना शायद मेरे गलती की वजह से मुझे मौका ना मिले, ठीक, और मौका नहीं मिलेगा तो फिर क्या होगा, यहाँ पे मैं लो फील करूँगा, ठीक। तो आपके पर्सन जो हैं बहुत ज़्यादा, ठीक, आप अपने सिचुएशंस को लेकर के देखो, आप दोनों की सगाई तक बातें चली गई थी, कुछ लोगों की सगाई भी हो गई थी कुछ लोगों की, और एन वक्त पे क्या सुनने को मिलता है कि नहीं शादी नहीं हो सकती, है ना। तो उस इस बात का रिग्रेट है आपके पर्सन के अंदर। ये पर्सन उसी बात को सोचते हुए नजर आ रहे हैं कि आखिर मैंने क्यों ऐसा बोल दिया, ऐसा कुछ आ, ऐसा बिना रीज़न के अचानक से ऐसे बोलना, किसी को तकलीफ़ देना, है ना, तो ये गलत है। आपके पर्सन को फील होता हुआ मैं देख पा रही हूँ। और ये पर्सन जो है ना आ, कहीं कभी कभी मुझे नज़र आ रहा है कि कभी कभी ये ड्रिंक भी आ, करते हैं, स्मोकिंग करते हैं, कुछ नशीली चीज़ों का सेवन करते हैं ये पर्सन, ऐसा दिख रहा है। और ये पर्सन एकदम से टोटली मुझे दिख रहा है कि आपकी तरफ जो है ना मतलब कि भागते हुए से नजर आ रहे हैं आपकी तरफ, आपकी तरफ आना, आपके साथ जैसे प्यार भरा रिलेशन बनाना है ना, इनका एक सपना सा नजर आ रहा है। एक दिखता है जैसे कि इस पर्सन को बेचैनी हो रही है आपके लिए, आपके लिए जो है आपसे मिलने की या फिर आपको अपनी बाहों में भरने की बेचैनी हो रही है। ये पर्सन आपको अपनी बाहों में भरना चाहते हैं। ये पर्सन यही सोच रहे हैं कि न जाने कब वो दिन आएगा जब हम दोनों एक दूसरे की बाहों में होंगे और एक दूसरे से खुल के बातें, बहुत सारी बातें कर रहे होंगे। ठीक, तो यहाँ पे ये है और बहुत सारी बातों के होने के बाद से नज़र आता है कि ये पर्सन जो है बातों बातों में आपने जो इनसे नहीं कहा है अभी तक, वो भी जानने की कोशिश करना चाहते हैं। ठीक, यहाँ दिख रहा है जैसे कि ये पर्सन काफ़ी ज़्यादा टाइम से आ, फील कर रहे हैं, काफ़ी ज़्यादा टाइम से ये स्ट्रगल करते हुए नज़र आ रहे हैं, काफ़ी ज़्यादा टाइम से जो है ना ये पर्सन एक एक ड्रीम सा देखते हुए नज़र आ रहे हैं आपके साथ। ये पर्सन ने ड्रीम देखा था आपके साथ अपने फ्यूचर को लेकर के, बट इस पर्सन का जो ड्रीम है ये फुलफिल ना हुआ। ठीक, और इसकी वजह से आपको काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम्स आई हैं, बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम्स आपको इनके इनके ड्रीम्स आपको अक्सर आते रहते हैं, काफ़ी ख़राब ख़राब ड्रीम्स आते हैं। बट फिर भी यहाँ पे दिख रहा है कि हाँ ये पर्सन जो है ना आपको आपके पास वापस आना चाहते हैं, आपको मौका देना चाहते हैं, खुद मौका चाहते हैं ये पर्सन। अगर आपने गलती की है तो ये दोबारा मौका देने के लिए तैयार हैं, क्योंकि ये पर्सन भूलने की कोशिश तो कर रहे हैं आपको, लेकिन भूल नहीं पा रहे हैं। सो ये पर्सन सोच रहे हैं कि चलो आ, एक बार और ट्राई करते हैं, मतलब कि साथ है ना, साथ जरूरी है। सो यहाँ पे मुझे यही नज़र आ रहा है आपकी रीडिंग में। तो मुझे यही दिख रहा है आपकी एनर्जीज के अनुसार से, इस candle wax की एनर्जी के अनुसार से। तो अब करते हैं अब रीडिंग को ख़त्म, मिलते हैं फिर अगली रीडिंग में। तब तक हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए और खुश रहिए। Bye bye.